ओम शांति। आज 2 मार्च 2022 है और आज बाबा ने हम बच्चों को कर्म बंधन से कैसे मुक्त हों उसकी बहुत सरल युक्ति बतलाई है। बाबा ने हम बच्चों को कहा कि जितना हम पढ़ाई पर ध्यान देते हैं, पढ़ाई पढ़ते हैं, उतना हमारे कर्म बंधन टूटते हैं। आज प्यारे बाबा ने हम बच्चों को वरदान दिया है, मन, बुद्धि, संस्कार व सर्व कर्मेंद्रियों को नीति प्रमाण चलाने वाले स्वराज अधिकारी भव। शिव बाबा हम बच्चों को राजयोग की शिक्षा देते हैं, जिसमें हम स्वराज अधिकारी बनते हैं। और जो संगम पर वर्तमान में स्वराज अधिकारी बनता है वही भविष्य में राज्य अधिकारी बनता है। स्वराज अधिकारी अर्थात जो स्वयं पर राज्य करता है, स्वयं पर जिसका अधिकार हो। हमारी सत्ता क्या है? ये शरीर हमारा एक सत्ता के रूप में हम इसको प्रयोग करते हैं। हमारी स्थूल इंद्रियां और हमारी सूक्ष्म इंद्रियां। एक श्रेष्ठ योगी अपने योग बल से अपनी स्थूल इंद्रियों को वश में रखता है। श्रेष्ठ योगी के अनुसार ही स्थूल इंद्रियां चलती हैं। जो व्यक्ति जिसका अपने ऊपर आधिपत्य नहीं होता तो वो अपनी कर्म इंद्रियों को भी ठीक रीति नहीं चला पाता। तो राज्य अधिकारी, स्वराज्य अधिकारी अर्थात वो आत्मा अपनी स्थूल इंद्रियों को तो अपने वश में रखेगी ही, लेकिन साथ ही साथ अपनी सूक्ष्म इंद्रियां अर्थात मन, बुद्धि और संस्कार, उनको भी नीति प्रमाण चलाएगी। और ऐसी आत्मा कभी भी धोखा नहीं खा सकती। बाबा ने कहा स्वप्न में भी धोखा नहीं खा सकती। तो मन, बुद्धि और संस्कार की नीति क्या है? मन शांत, निर्मल, खुश, जिसमें किसी भी प्रकार की उलझन ना हो, केवल श्रेष्ठ विचार हो। ऐसा मन, उतने ही विचार हो जितने चलाने हैं, ना ज्यादा ना कोई भी व्यर्थ। बुद्धि दिव्य हो, दिव्य बनती है ज्ञान से, जो बाबा ने हमें ज्ञान प्रदान किया, और हमारे संस्कार भी, हमारे आदि संस्कार और अनादि संस्कार। तो हम अपने मन को श्रेष्ठ रीति से ठीक नीति प्रमाण चला सकें, अर्थात मन में मेरे किसी भी और प्रकार के संकल्प न उठें, मेरी बुद्धि दिव्य हो, वो ठीक निर्णय करे, मेरे संस्कार भी वही इमर्ज हों जो हम चाहते हैं। कई बार न चाहते हुए भी क्रोध आ जाता है या पुरानी आदतें दिखाई देती हैं, तो ये धोखा खाना है। तो प्यारे बाबा ने हम बच्चों को योग बल से, राज योग से स्वयं को जब हम आत्मा समझकर प्यारे शिव बाबा को प्यार से याद करते हैं तो हम स्वराज अधिकारी बन जाते हैं। ओम शांति।